आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, Doubtnut में आपका स्वागत है। हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें हमें बोला है, माना परवलय y की घात दो बराबर में चार एक्स की एक नाभीय जीवा PQ बिंदु तीन जीरो पर पाई बटा दो का कोण बनाती है। माना रेखाखंड PQ दीर्घवृत्त E जिसके समीकरण दे रखा है एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर बराबर में एक, जहाँ पे ए का मान बड़ा है बी से, की भी एक नाभीय जीवा है। यदि दीर्घवृत्त E की उत्केंद्रता E है तो एक बटा ई की घात दो का मान किसके बराबर है ये हमें बताना है, और जो चार विकल्प दे रखे हैं उनमें से जो सही विकल्प है उसका चयन करना है। तो सबसे पहले हमें आ, देखो परवलय की बात करी गई है और परवलय की नाभीय जीवा की बात करी गई है, तो PQ एक नाभीय जीवा है परवलय की। तो देखो हमें PQ के निर्देशांक निकालने हैं, उसके बाद हमें याद करना है कि PQ जो है ना वो दीर्घवृत्त की भी नाभीय जीवा है, ठीक है। तो इससे हमें दीर्घवृत्त की उत्केंद्रता ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले देखो हम लोग चित्र बना लेते हैं किसका, परवलय का। अब देखो ये हमने परवलय का चित्र बना दिया जिसमें y स्क्वायर बराबर में चार एक्स, ठीक है। इसके अगर चार ए एक्स से तुलना करें तो a यहाँ पे किसके बराबर आ जाएगा, a बराबर आ जाएगा एक के बराबर। तो ए जीरो अपने पास नाभि होती है तो यहाँ पे एक जीरो नाभि हो जाएगी। उसके बाद अब अपन बात करें, ये नाभीय जीवा हमने खींच दी, ये बिंदु P है, ये बिंदु Q है, ठीक है। अब ये देखो ये जहां पे मिलेगा, अब ये बोल रहा है कि ये PQ जो है बिंदु तीन जीरो पर, तो तीन जीरो बिंदु यहीं, यहीं पे आएगा, एक्स अक्ष पे ही कहीं पे, ठीक है। दो जीरो यहाँ पे, तीन जीरो यहाँ पे। इस तीन जीरो पर ये नाभीय जीवा पाई बटा दो का कोण बनाती है, मतलब इस तरीके से ये डालती है। ये तीन जीरो बिंदु हो गया, इस तीन जीरो पर ये दो रेखाएं हमने खींच दी, मान लिया इस बिंदु को मैंने बोल दिया आर, ठीक है, इस बिंदु को आर बोल दिया। आर बिंदु पर ये पी क्यू जो है रेखा, ये पाई बटा दो का कोण बनाती है, मतलब पी आर का जो ढाल होगा और पी आर क्यू का ढाल होगा उनका गुणनफल माइनस एक के बराबर आने वाला है। लेकिन उससे पहले हमें जो है इस परवलय पर बिंदु मानने पड़ेंगे। देखो एक चीज मैं क्लियरली बता दूं आपको, पहला बिंदु तो अपने पास एटी स्क्वायर टू एटी मानना पड़ेगा, तो एक का मान तो अपने पास कितना हो गया एक, तो ये बिंदु कौन सा हो गया T square, T square two eighty मतलब two T, T square two T, ये पहला बिंदु हो गया। उसके बाद क्यू बिंदु जैसे मेरे को मानना है, इसको मैं eighty one square two eighty one मान सकता था, लेकिन मेरे को पता है अगर नाभीय जीवा, कोई जीवा है वो नाभि से गुजर रही है ना, तो उसका देखो ये दो बिंदुओं से जहां पे गुजरेगी तो दोनों बिंदुओं में ये संबंध होगा कि देखो इस तरीके से टी वन गुणा में टी टू माइनस एक के बराबर होगा अगर वो नाभि से गुजर रही है जीवा। तो यहाँ पे मैंने टी माना है तो दूसरा माइनस एक बटा टी हो जाएगा, तो ये एक बटा माइनस एक बटा टी का स्क्वायर मतलब एक बटा टी का वर्ग, और ये हो जाएगा कितना माइनस में दो बटा टी।
ये इसका क्यू का निर्देशांक हो गया। अब देखो इसकी ढाल हम लोग निकाल सकते हैं क्या, पी आर गुणा में क्यू आर की ढाल। तो कितना हो जाएगा यहाँ से देखो, दो टी माइनस में जीरो, दो टी माइनस में जीरो, इसकी ढाल एम वन मान लूँ, इसकी ढाल एम टू मान लूँ, तो दो टी माइनस में जीरो और यहाँ से कितना बन जाएगा देखो, टी स्क्वायर माइनस में तीन, टी स्क्वायर माइनस में तीन। अब देखो उसके बाद, उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ पे टी स्क्वायर है, टी क्यूब नहीं है, ये टी स्क्वायर हो गया। उसके बाद इसका ढाल का गुणा कर देते हैं इस वाले से, तो माइनस में दो बटा टी माइनस जीरो बटा में एक बटा टी स्क्वायर माइनस में माइनस में तीन, ये हो गया। दोनों का गुणा करा, माइनस एक के बराबर कर दिया, ठीक है। उसके बाद इसको सरल कर लेते हैं, तो दो टी बटा में टी स्क्वायर माइनस में तीन, ये तो इसी तरह रहेगा, ये इसको जो है दूसरी तरफ भेज देते हैं अपन, तो ये क्या बन जाएगा देखो, पहले तो इसको सरल कर लेते हैं, ये टी ऊपर जाके गुणा हो जाएगा और यहाँ पे बन जाएगा एक माइनस में तीन टी स्क्वायर, ठीक है। तो तीन टी स्क्वायर माइनस में एक, ये बन गया, और टी ऊपर चला गया, एक टी कट गया, तो माइनस में दो टी था, तो ये इधर जाके प्लस का एक माइनस माइनस तो हमने जो है इसको सही कर दिया, इधर माइनस दो टी रह जाएगा, तो ये हो गया माइनस का दो टी। अब इसको वज्र गुणा कर देते हैं तो ये टोटल कितना बन जाएगा, माइनस चार टी का वर्ग, और इधर बन जाएगा तीन टी की घात चार माइनस में नौ टी स्क्वायर माइनस में टी स्क्वायर प्लस तीन। टोटल मिला के तीन टी की घात चार माइनस में छः टी स्क्वायर प्लस तीन बराबर में जीरो बन जाएगा। तीन इसमें से उबनिश ले लेंगे तो उधर भेज देंगे, टी की घात चार माइनस में दो टी स्क्वायर प्लस एक बराबर में जीरो। सीधा सा ही ये अपने पास एक सर्वसमिका बन रही है, टी स्क्वायर माइनस एक बराबर में जीरो, इस पूरे का वर्ग है ना, तो वर्गमूल भी ले लिया साथ में, तो टी का मान यहाँ से प्लस माइनस एक आ गया। टी का मान जैसे ही प्लस माइनस एक आया, हम लोग बिंदु निकाल लेते हैं। पहला बिंदु कौन सा है, पी बिंदु। पी बिंदु के निर्देशांक मैंने माने थे टी स्क्वायर दो टी। जब मैं टी का मान एक रखूंगा तो ये कितना बन जाएगा, four T, T equal to one के लिए ये बन जाएगा अपने पास कितना, एक दो। फिर t equal to minus one के लिए भी निकालना पड़ेगा, तो यहाँ पे क्यू कितना बन जाएगा, माइनस एक, सॉरी एक माइनस में दो, एक माइनस में दो बनने वाला है। इसी तरह आ, देखो ये भी p आएगा। अब देखो यहाँ पे क्यू का निर्देशांक निकालने के लिए यहाँ पे क्या मानना पड़ेगा, एक बटा में टी स्क्वायर और माइनस में दो बटा टी ये मानना पड़ेगा। तो देखो यहाँ से टी बराबर माइनस एक रखूंगा ना, तो क्यू का मान कितना बन जाएगा, एक, एक और दो। और जैसे ही मैं t बराबर में एक रखूंगा तो यहाँ पे निर्देशांक बन जाएगा एक माइनस में दो। तो देखो या तो p को एक दो मान लो, q को एक माइनस दो मान लो, या फिर जो है p को एक माइनस दो मान लो, q को एक आ, आ, q को मान लो आप एक दो। दोनों में से किसी को भी मानना होता है तो यहाँ पे देखो PQ किसके बराबर हो गया, P को मान लो एक दो और Q को मान लो एक माइनस में दो। दो निर्देशांक निकालने थे, दोनों निर्देशांक निकाल दिए। P मान लिया मैंने एक दो और Q मान लिया मैंने एक माइनस में दो, ठीक है, for t equal to plus minus one.
अब देखो हमारे पास PQ का मान पता चल गया। अब देखो हम नया चित्र बना लेते हैं जिसके लिए ये दीर्घवृत्त होगा और ये जो PQ है ये इसकी नाभीय जीवा होगी। तो यहाँ पे देखो नया चित्र बनाते हैं हम लोग। देखो ये दीर्घवृत्त बना दिया। दीर्घवृत्त का समीकरण अपने पास एक्स स्क्वायर बटा में ए स्क्वायर वाई स्क्वायर बटा में बी स्क्वायर बराबर एक, जहाँ पे ए का मान बी से बड़ा है, मतलब दीर्घ अक्ष की लंबाई दो ए है और लघु अक्ष की लंबाई दो बी है, ठीक है। उसके बाद ये जो बिंदु है यहाँ पे क्लियरली पता लग रहा है कि ये मानक परवलय, मानक दीर्घवृत्त का समीकरण है। तो ये जो नाभि के निर्देशांक है ये पता लग जाएंगे ए ई जीरो, और ये जो दूसरी नाभि के निर्देशांक है ये माइनस ए ई जीरो, ये हो गया। उसके बाद देखो हम लोग आगे निकालते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बता देते हैं ये जो नाभीय जीवा है ना ये गुजर रही है कहाँ कहाँ से, एक दो से गुजर रही है और साथ ही साथ एक माइनस दो से गुजर रही है। मतलब देखो एक्स निर्देशांक परिवर्तित नहीं हो रहा, मतलब एक्स बराबर एक की ये रेखा है, दो वाई निर्देशांक परिवर्तित हो रहा है, मतलब वाई एक्स के बिल्कुल समांतर ये रेखा जाने वाली है। तो नाभीय जीवा है तो हमेशा हमेशा यहाँ से ये पी है और ये क्यू है, ठीक है, पी है क्यू है, तो इन दोनों के जो बीच की दूरी होगी ना वो नाभिलंब जीवा की लंबाई के बराबर होगा, ठीक है। अब देखो नाभिलंब जीवा की लंबाई इस परवलय के लिए मैं बात करूं तो दो बी स्क्वायर बटा में ए के बराबर होती है। तो यहाँ से ये किसके बराबर आ गई, देखो दो और माइनस दो के बीच में चार का फर्क है। उसके बाद ये ए ई जीरो, इन दोनों का जब मध्य बिंदु निकालूंगा ना तो ये एक जीरो के बराबर आ जाएगा, ये बिंदु एक जीरो के बराबर, मतलब ए ई किसके बराबर आ गया, ए ई अपने पास एक के बराबर आ गया। ये सारा का सारा जो है अपने पास चित्र में छुपा हुआ था, ये सारे मान प्राप्त प्राप्त हो गए अपने को, केवल ई का मान निकालना है, ठीक है। अब देखो यहाँ से तो अपने पास कितना प्राप्त हो गया, बी स्क्वायर बराबर में दो ए, इसको मैं समीकरण नंबर एक नाम दे देता हूँ। उसके बाद ए ई, तो हम लोग जानते हैं कि ई बराबर में होता है एक माइनस में बी स्क्वायर बटा में ए स्क्वायर, इसका वर्गमूल, तो दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं, तो यहाँ से ए स्क्वायर ई स्क्वायर बराबर में हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, ठीक है। बी स्क्वायर का मान यहाँ से समीकरण एक में उठा के यहाँ पे रख देंगे तो A square A A square गुणा में ई स्क्वायर का मान तो सीधा ही रख दिया एक के बराबर, ये आ गया ए स्क्वायर और ये माइनस में दो ए, ठीक है। ए स्क्वायर माइनस में दो ए माइनस एक बराबर में जीरो हो गया। इसको समीकरण कर हल कर लेते हैं द्विघाती सूत्र से, तो ए बराबर में कितना आ जाएगा, देखो यहाँ से अपने पास आ जाएगा दो प्लस माइनस में two root two divide by two, तो टोटल मिला के एक माइनस में रूट टू बटा दो आ गया, रूट टू, एक माइनस में प्लस माइनस रूट टू, इस तरह से आ जाएगा। अब देखो जब मैं माइनस का चिन्ह लूंगा ना तो एक माइनस रूट टू बन जाएगा जो कि ऋणात्मक होगा, एक कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता, तो ए का मान कितना आ जाएगा रूट टू प्लस एक, इस तरह से बोल सकते हैं रूट टू प्लस ए, ये ए का मान आ गया। अब जैसे ही ए का मान आया हम लोग बी का मान भी निकाल सकते हैं। देखो लेकिन जरूरत नहीं है बी का मान निकालने की, बी का मान हमें तो उत्केंद्रता निकालनी है, हमें पता है कि ए ई बराबर में एक है, तो ई बराबर में किसके हो गया, ई बराबर में हो गया एक बटा में रूट टू रूट टू प्लस एक। और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है ये उत्केंद्रता का उल्टा करके उसका वर्ग करना, ठीक है, ये निकालना है, ठीक है। उत्केंद्रता का उल्टा कितना हो गया, रूट टू प्लस एक, इसके बराबर हो गया। अब उसके बाद उसके बाद देखो इसका वर्ग कर देंगे दोनों तरफ, तो एक बटा ई स्क्वायर बराबर में रूट टू प्लस एक, इस पूरे का वर्ग हो जाएगा, तो यहाँ पे बनेगा A square plus B square plus दो ए बी, तो दो प्लस एक कितना हो गया, तीन प्लस दो ए बी, दो रूट दो, दो रूट दो, ये किसके बराबर आ गया, एक बटा ई स्क्वायर के बराबर आ गया। और केवल इसी का मान हमें निकालना था, तो तीन प्लस दो रूट दो अपना उत्तर हो जाएगा। अब देख लेते हैं विकल्पों में, तो देखो विकल्प में तीन प्लस दो रूट दो ये बी विकल्प में दे रखा है, तो बी विकल्प बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।